एक और मिथ्या फैली है लोगों के अंदर कि जो PGR है वो सेब चिपकाता है। खासतौर पर जो हमारा कोटखाई का क्षेत्र है, यहाँ इसको चिपकू का नाम दिया गया है। मैं बागवान साथियों आपको क्लियर करना चाहूँगा, कोई भी ऐसी इस दुनिया में दवाई नहीं बनी है जो सेब को चिपकाती है। हाँ, एडवर्स कंडीशन को फेवरेबल बनाती है क्योंकि सेटिंग के चांस ज्यादा हो जाते हैं। आप इस रूप में इसको पहचानिए, फ्रूट सेटिंग के लिए नहीं मत खरीदिए, क्योंकि बहुत सारे हमारे बागवान साथी आज भी गुमराह हो रहे हैं। दुकानदार उनको बेचता है कि इससे सेब सेटिंग होगी, या कोई प्रोग्रेसिव फार्मर या जिससे वो पूछता वो बोलता कि PGR डालिए। PGR से आपकी सेटिंग नहीं होगी। PGR आपके रस्टिंग को कंट्रोल करेगा, फ्रूट लॉन्गेशन को करेगा, सेल डिवीजन का काम करेगा और फ्रॉस्ट पाले को असर को कंट्रोल करेगा। और सेम चीज आप बोरॉन और जिंक में भी कर सकते हैं। अगर आपने जिंक बोरॉन की स्प्रे की है, वो भी सेम बोरॉन भी वही कार्य करता है कि टेम्परेचर को मेंटेन रखता है फूल के अंदर। आप अमेज एक्सेल डालिए, उसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट है। ये चीजें हमने खुद ट्रायल की है क्योंकि बहुत सारे कंपनीज के ट्रायल हमारे पास लगते हैं और जो इसके बढ़िया रिजल्ट होते हैं हम उसी को आपसे साझा करते हैं। तो ये आपके एफर्ट्स हो गए बागवान साथियों जो आप अभी पिंक बर्ड स्टेज पर करेंगे। PGR की स्प्रे को लेकर बहुत सारे लोगों को डाउट है और जो मौसम चल रहा है यहाँ की स्थिति से मुझे भी डर है, इतना टेम्परेचर डाउन है, जो उपयुक्त टेम्परेचर होगा वो 18 से लेकर 22 से 23 डिग्री तक फूल फ्लावरिंग के समय होना चाहिए। अगर उसे डाउन रहा तो आपके पाला आपको डैमेज करेगा। तो याद करिए बागवान साथियों, मैंने आपको क्या कहा था, हमने आपको हमेशा अवेयर करा था कि अपने छिट्टे मत जलाइए। अगर आप लोगों को इतना ही शौक है छिट्टे जलाने का तो अपने छिट्टों को कलेक्ट करके रखते आज अगर आप, तो जब भी आपकी फ्लावरिंग का समय होता उस टाइम आप मॉर्निंग के समय में लगभग दो तीन तीन चार बजे के करीब पाला पड़ता है, तीन चार बजे के करीब अगर आप उसको जलाते उन छिट्टों को तो शायद टेम्परेचर में फर्क पड़ता और आपकी सेटिंग की संभावना ज्यादा हो जाती है। हमें सीखने की जरूरत है बागवान साहब, अगर आपको जलाना ही वैसे तो डिकम्पोस्ट करके उसकी खाद बनानी चाहिए। अगर फिर भी आप बर्न करते तो आजकल का समय, आजकल का तो नहीं कहूंगा, जब फ्लावरिंग फुल हो जाएगी आपकी लगभग फोर्टी परसेंट से ऊपर ऊपर, तब आप उसको जला सकते थे, जिससे टेम्परेचर गर्म रहता और आपको भी फायदा होता। आने वाले समय में आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने छिट्टों को स्टोर रखना है, या तो खाद बनाइए या तो आजकल उसको बर्न करिए। विदेशों में आप देखेंगे कि गैस लाइन बिछी होती है और गैस जलाते और मॉर्निंग के टाइम में, ताकि पाले से बचा सके। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है जिसको आपको देखना होगा। और इसके साथ साथ बागवान साथियों एक चीज मैं और आपको बताना चाहूंगा कि PGR की स्प्रे आप फिर कैसे करेंगे। अगर आपका मौसम खराब है और बहुत ठंडा है, टेम्परेचर डाउन है और पाले पड़ने की संभावना है, अगर आपके 40 परसेंट से 60 परसेंट के आसपास कहीं पर भी आपके अगर फ्लावरिंग है, उस समय आप उसी डोज को तोड़ दीजिए। ढाई सौ एम एल का जो डोज है उसको आप 125 एम एल का स्प्रे कर दीजिए। और जो PGR की स्प्रे करने का सबसे अच्छा समय है वो लेट इवनिंग है।
आप अगर पाँच बजे के बाद स्प्रे कर सकते हैं तो सबसे अच्छा समय रहेगा। और अगर आपका बगीचा बड़ा है, कई बागवानों का बहुत बड़े बगीचे होते हैं, वो मैनेज नहीं हो पाते, तो आप दो स्प्रे का, स्प्रेयर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अदरवाइज आप सुबह अर्ली मॉर्निंग में और लेट इवनिंग में करें तो आपको और अच्छे परिणाम मिलेंगे पीजीआर के। तो बागवान साथियों, ये बहुत सारी ऐसी महत्वपूर्ण चीजें थी जिसको आप करें। और दूसरी एप्लीकेशन जब आप पीजीआर की करेंगे तब तक आपके 90 परसेंट के करीब जब फूल आ चुके होंगे तब आप 125 एमएल का डोज फिर से दोबारा डालें। अगर हमारा मौसम बढ़िया रहता है, उसमें फ्लक्चुएशन नहीं रहती, अभी बारिश होने दो, अभी तो है समय हमारे पास, अगर उस वक्त बढ़िया सिचुएशन है, पाले की संभावना कम है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप वहाँ पर 250 एमएल का डोज 70 से 80 परसेंट के आसपास जब फूल आएगा वहाँ पर डाल। आपको उसके अंदर स्प्रेडर डालने की जरूरत नहीं है, स्टिकर ऐड करने की जरूरत नहीं, उसमें ऑलरेडी स्टिकर होते हैं पड़े हुए। तो आप चीजों, आप इन चीजों का बहुत ही महत्वपूर्ण और विशेष ध्यान रखें।